हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं 34 साइज़ का Princess Cut Blouse का कटिंग का वीडियो आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। साथ ही आपको फ्रंट पार्ट की स्टिचिंग भी करके दिखाऊंगी, क्योंकि फ्रेंड्स बैक पार्ट तो सभी बना लेते हैं, फ्रंट में थोड़ी प्रॉब्लम आती है सभी को, तो मैं आपको स्टिचिंग का तरीका भी बता दूंगी किस तरीके से करना है। और ये princess cut front open blouse है। तो चलिए हम कटिंग स्टार्ट करते हैं। ये मेन फैब्रिक है और ये अस्तर का फैब्रिक है। तो देखिए अस्तर के फैब्रिक को इस तरीके से आप अपनी तरफ फोल्ड करके रख लें और एक लाइन ड्रॉ करके कपड़े को सीधा कर लें। और इस तरीके से आपको एक लाइन ड्रॉ कर लेना है ऊपर की तरफ शोल्डर की मार्किंग के लिए। तो 34 साइज़ डीप नेक ब्लाउज़ में हम यहाँ पर शोल्डर ले रहे हैं पाँच इंच और आर्महोल्स ले रहे हैं साढ़े पाँच इंच, क्योंकि ये डीप नेक है इसलिए मैंने आर्महोल्स कम ही रखे हैं और शोल्डर भी कम ही रखे हैं। और यहाँ पर 34 का फोर्थ पार्ट लेना है हमें, तो साढ़े आठ इंच पे एक मार्किंग की है और एक्स्ट्रा मार्जिन दो इंच का लिया हुआ है। हाफ इंच इस तरफ से मार्जिन की तरफ लेते हुए आपको इस तरीके से आर्म होल्स की गोलाई कर देनी है। और कमर के लिए यहाँ पर मैं मार्किंग कर रही हूँ सात इंच पे और एक्स्ट्रा मार्जिन ढाई इंच का लिया है, क्योंकि हम बैक पार्ट में प्लीट्स प्लीट्स डालते हैं तो इसके लिए मैंने ढाई इंच मार्जिन लिया हुआ है। इस तरीके से इसे कटिंग कर दें। और अगर आप कोई और साइज़ का बनाना चाहते हैं तो कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके मेज़रमेंट पूछ सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने बैक पार्ट के टक्स के लिए मार्किंग कर लेंगे। तो जो मार्जिन वाला पार्ट है उसे छोड़ के सेंटर में एक कट लगा लें इस तरीके से फोल्ड करके और एक लाइन ड्रॉ कर दें। मैंने यहाँ पर चार इंच पे करी है, हमने ज़्यादा बड़ा टक्स नहीं लिया है। डीप नेक में साढ़े तीन चार इंच पे ही टक्स के लिए मार्किंग करें और दो इंच यहाँ पर नेक विड्थ ली हुई है। और जो नेक लेंथ है वो आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, कम या ज़्यादा। मैं यहाँ पर साढ़े नौ इंच पे ले रही हूँ। तो ये बैक पार्ट की मार्किंग कंप्लीट हो गई है। स्क्वायर नेक ही रखा है मैंने बैक में, आप अपनी पसंद से कोई भी नेक ड्रॉ कर सकते हैं। और फ्रंट पार्ट की जो लेंथ है वो यहाँ पर मैंने साढ़े चौदह इंच रखी हुई है, क्योंकि हम इसमें प्रिंसेस कट की कटिंग करेंगे तो मैंने हाफ इंच बढ़ा कर लिया हुआ है। और यहाँ पर भी आपको हाफ इंच जितनी मार्किंग कर लेनी है हाई हुक की पट्टी अटैच करने के लिए। और बैक वाले पार्ट को फ्रंट वाले पार्ट के ऊपर इस तरीके से रखना है आपको। नीचे से हाफ इंच आप छोड़ दें क्योंकि वो हमने एक्स्ट्रा लिया हुआ है। और बैक पार्ट को इस तरीके से रखकर एज it is marking कर देनी है आपको। आर्म होल्स की मार्किंग भी कर लें इस तरफ इस तरीके से और एक लाइन ड्रॉ करके इसे सीधा कर लें आर्म होल्स वाले पार्ट को। गोलाई अभी हम नहीं दे रहे हैं, गहराई हम जब स्टिचिंग करेंगे तब देंगे। तो देखिए आर्म होल्स तरफ से एक इंच और नीचे की तरफ से दो इंच मैंने एक्स्ट्रा ले लिया है प्रिंसेस कट पार्ट की कटिंग करने के लिए। और इससे इस तरीके से कटिंग कर दें।
नीचे से भी कटिंग करके सीधा कर दें। अब हम प्रिंसेस कट की मार्किंग करेंगे तो यहाँ से साढ़े तीन इंच लिया है मैंने विड्थ में। लेंथ में टक्स पॉइंट ले रहे हैं साढ़े दस इंच पे। एक लाइन ड्रॉ करके नीचे की तरफ़ सीधा कर दें। इसे आर्मोल्स की तरफ़ इस तरीके से मिला देना है आपको। विड्थ में यहाँ से ले लें डेढ़ इंच शेप देने के लिए और लेंथ में ले लें दो इंच। और इस तरीके से प्रिंसेस कट का शेप दे दें। हाफ़ इंच ऊपर से इस तरफ़ से ले लें और इसे यहाँ से लाइन ड्रॉ करके सीधा कर लें। सेंटर से कट कर दें। अगर बैक ओपन बना रहे हैं तो सेंटर से कट ना करें और इस तरीके से इसकी कटिंग कर दें। अच्छी तरीके से शेप दे दें इस तरीके से। नेक के लिए मार्किंग कर लेंगे तो नेक की विड्थ हमने दो इंच रखी है यहाँ पर। अगर आप डोरी लगा रहे हैं तो ढाई इंच तक भी रख सकते हैं। नेक लेंथ ली है सात इंच, विड्थ में ढाई इंच। और इस तरीके से एक बॉक्स बना लें। और जो भी शेप आप देना चाहते हैं, मैं यहाँ पर राउंड शेप दे रही हूँ इस तरीके से। अब इसे आप कट कर दें। तो ये हमारे फ्रंट पार्ट की भी कटिंग हो गई है। अब हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे। तो मैं यहाँ पर स्लीव्स बड़ी रख रही हूँ, साढ़े ग्यारह इंच की। और देखिए मार्किंग आपको मैं स्लीव्स के लिए बता रही हूँ किस तरीके से करनी है, ऊपर से हाफ़ इंच छोड़ के और दो इंच इधर से छोड़ के। यहाँ पर आर्मोल्स नापने तो आर्मोल्स आ रहे थे साढ़े सात इंच तो हमने उसमें हाफ़ इंच प्लस किया है तो आठ इंच ले लिए। ये देखिए स्लीव्स की लेंथ है और यहाँ से हमें आर्मोल्स की गोलाई लेनी है, जो हमने गोलाई नापी है वो इस तरीके से आपको नीचे की तरफ़ लेनी है। और फोल्ड वाला भाग मैंने अपनी तरफ़ रखा हुआ है। ये देखिए मैं लेंथ की मार्किंग कर रही हूँ यहाँ पे साढ़े ग्यारह इंच। और यहाँ पर जो आर्मोल्स हमने नापे थे उसके लिए मैंने आठ इंच पे एक मार्किंग कर ली है। मार्जिन नीचे की तरफ़ नहीं आ रहा है, कपड़ा छोटा है तो कोई बात नहीं, हम साइड से मार्जिन निकाल लेंगे। देखिए यहाँ पर डाउन किया है तीन इंच पे इस तरीके से और एक लाइन ड्रॉ करके सीधा कर लें इसे। तिरछे में आपको इस तरीके से एक लाइन ड्रॉ कर देनी है और यहाँ पर मार्किंग कर लें आर्म होल्स की आठ इंच पे और दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन ले लिया है नीचे की तरफ़ और इस तरीके से स्लीव्स की शेप कर दें।
गोलाई नापनी है तो गोलाई यहाँ पर स्लीव्स की छः इंच है, एक्स्ट्रा मार्जिन दो इंच का और मोरी पाँच इंच है तो यहाँ पर पाँच इंच पे मार्किंग कर ली है, दो इंच एक्स्ट्रा ले लिया है। तो देखिए बहुत ही इजी तरीके से मैं यहाँ पर स्लीव्स कटिंग बताती हूँ आपको। तो ये जो स्लीव्स है ये बिल्कुल परफेक्ट आती है, छोटी बड़ी नहीं होती है, जोड़ते टाइम आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। यहाँ पर गहराई कर दें हाफ इंच की। डीप नेक में ज़्यादा गहराई नहीं देते हैं फ्रंट पार्ट में और स्लीव्स में। तो मैंने यहाँ पर हाफ इंच जितनी गहराई दी है, मार्किंग कर ले ताकि जोड़ते समय ध्यान रहे आपको। तो यहाँ पर हम कटिंग कर लेंगे अपने मैन फैब्रिक पर, थोड़ा बढ़ाकर ही कट करें आप। तो यहाँ पर सभी पार्ट अपने मैन फैब्रिक पर कट कर लेंगे हम। और फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, तो जल्दी से आप वीडियो को लाइक कर ज़रूर कर दीजिएगा। तो देखिए हमने यहाँ पर मैन फैब्रिक पर इसे कट कर लिया है और मैं आपको इसकी फ्रंट पार्ट की स्टिचिंग बता रही हूँ। अगर कोई भी कंफ्यूजन होता है तो आप हमें कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो सभी पार्ट्स यहाँ पर कंप्लीट हो गए हैं। साथ ही हमने यहाँ पर हाई हुक की पट्टी भी कट कर ली है, कमर पट्टी कट कर ली है और जो हम यहाँ पर नेक पर उरेब पट्टी लगाएंगे उसे भी कट कर लिया है। तो देखिए यहाँ पर इस तरीके से पार्ट्स को अस्तर के साथ अटैच कर लेना है। तो ये हमारा एक पार्ट रेडी हो गया है और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर दें। इसी तरीके से दूसरा वाला पार्ट भी आप रेडी कर लें। तो देखिए यहाँ पर मैंने दोनों ही पार्ट्स रेडी कर लिए हैं। प्रिंसेस कट वाले पार्ट को भी इसी तरीके से मैन फैब्रिक को अस्तर के साथ अटैच कर लें फिनिशिंग के साथ। फ्रेंड्स कटिंग से पहले आप अस्तर को और मैन फैब्रिक को प्रेस ज़रूर कर लें, उससे बहुत ही अच्छी फिनिशिंग आती है, कोई भी क्रीज नहीं रहती है। तो प्रेस का ज़रूर ध्यान रखें, आप प्रेस ज़रूर कर लें कटिंग से पहले। तो देखिए हमने यहाँ पर दोनों ही पार्ट्स रेडी कर लिए हैं, प्रिंसेस कट के और फ्रंट के। तो यहाँ पर इस तरीके से आपको अटैच करना है नीचे की तरफ से। तो ऊपर जो भी एक्स्ट्रा रहेगा हम उसे कटिंग करके निकाल देंगे। गहराई भी ये वाला पार्ट्स अटैच करने के बाद ही देते हैं हम। तो यहाँ पर आप पक्का कर दें। ये पार्ट्स अटैच करते टाइम ध्यान रखें कि आपके जो पार्ट्स है उसमें कोई भी क्रीज ना आए। इस तरीके से फिनिशिंग से करने हैं आपको दोनों ही पार्ट्स रेडी। तो दोनों ही पार्ट्स को इस तरीके से आपको रख देना है एक के ऊपर एक, और यहाँ पर हल्की गहराई दे देनी है क्योंकि डीप नेक है तो इसमें ज़्यादा गहराई हम नहीं देंगे क्योंकि हमने यहाँ पर शोल्डर कम ही लिए हुए हैं। तो बराबर करके इस तरीके से आपको गहराई दे देनी है और उसे सिलाई लगा देना है।
तो हमने दोनों ही पार्ट्स पर सिलाई लगा दी है। अब हम यहाँ पर हाई हुक की पट्टी के लिए यहाँ पर इस तरीके से तैयार कर लेंगे। मेन फैब्रिक के साथ अस्तर वाले फैब्रिक को अटैच कर देंगे और इस तरीके से पार्ट के ऊपर रखकर पट्टी हमने उल्टी रखी हुई है और पार्ट हमारा सीधा है तो इस तरीके से अटैच कर दें। जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा निकल रहा हो उसे कट कर दें। एक सिलाई ऊपर से फिनिशिंग के लिए लगा दें। इसे फोल्ड करके इस तरीके से फिनिशिंग की सिलाई ऊपर से लगा दें एक पैर की। तो ये फिनिशिंग के साथ हमारी हाई की पट्टी रेडी हो गई है। इसके बाद हम हुक की पट्टी अटैच कर लेंगे। तो हुक की पट्टी को भी डबल फोल्ड करके मैंने इस तरीके से रखा हुआ है और इसके ऊपर इस तरीके से हम अटैच कर देंगे। एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर दें। एक सिलाई अस्तर वाली पट्टी के ऊपर लगाएँ कॉर्नर की और उसे फोल्ड कर दें इस तरीके से। दोनों ही पार्ट्स को बराबर करके देख लें, अगर ऊपर नीचे हो रहे हैं तो आप उसी समय कट करके बराबर कर दें। नेक में फिनिशिंग के लिए हमने उरेब पट्टी तैयार की हुई है, तो आप इसे इस तरीके से गोलाई में नेक पर लगा लें। एक्स्ट्रा कपड़े को कट करके और छोटे छोटे से नॉचेस लगा लें पूरे ही नेक पर। कट लगाने से फिनिशिंग अच्छी आती है। और जो पट्टी अस्तर वाली है उसके ऊपर आपको कॉर्नर की एक सिलाई लगा ले देनी है और इसे फोल्ड कर दें इस तरीके से। पट्टी का जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे कट कर दें। अब पट्टी को फोल्ड करके ऊपर से फिनिशिंग की सिलाई लगा लेनी है आपको एक पैर की। आप चाहें तो यहाँ पर तुरपाई भी कर सकते हैं। तो फिनिशिंग के साथ हमारे दोनों ही पार्ट्स रेडी हो गए हैं इस तरीके से। अब हमें नीचे कमर की तरफ पट्टी लगा लेनी है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर हम दोनों ही पार्ट्स कमर की पट्टी लगाकर अटैच कर लेंगे। लास्ट में मैं आपको इस वीडियो, इस ब्लाउज़ का फाइनल लुक भी दिखा दूंगी। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।